Good morning class first. बेटा आप लोगों का आज हिंदी लैंग्वेज का टर्न है और मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रही हूँ एक्सरसाइज Chapter 7 की एक्सरसाइज, ठीक है। ओरल क्वेश्चन देखिए, वचन किसे कहते हैं? वचन किसे कहते हैं? तो शब्द के जिस रूप से उसके एक या अनेक होने का बोध होता है उसे वचन कहते हैं। वचन के कितने भेद होते हैं? तो वचन के दो भेद होते हैं, एक वचन और बहुवचन। सही उत्तर पर टिक का क्रॉस करिए, टिक या क्रॉस करेंगे। जिस शब्द से उसकी संख्या का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? तो जिस शब्द से संख्या का बोध होता है उसे वचन कहते हैं, ठीक है। जब शब्द का, जब शब्द एक संख्या का बोध कराए तो उसे क्या कहते हैं? तो संख्या का एक होने का बोध होता है तो उसे एक वचन कहते हैं। जब एक से अधिक संख्या का बोध कराने वाले शब्द हैं तो उनको क्या कहते हैं? बहुवचन। नीचे दिए गए शब्दों को पहचान कर लिखिए। छात्राएं बहुवचन, लड़की एक वचन, पत्तियां बहुवचन, घोड़े बहुवचन, गुब्बारा एक वचन, आंखें बहुवचन। नीचे दिए गए चित्रों का मिलान सही नाम से कीजिए। कुर्सी, कुर्सी में मैच करिए। नेक्स्ट, कुर्सियाँ, कुर्सियाँ में मैच करिए। चिड़िया एक वचन मैच करेंगे। पत्ता एक वचन मैच करेंगे। चिड़िया बहुवचन मैच करिए। कुर्सियाँ बहुवचन मैच करिए। पत्ते बहुवचन मैच करिए। ठीक है बच्चों, ये आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई।
पत्ते में एक वचन में मैच करेंगे। चिड़िया एक एक से जहाँ ज़्यादा चिड़िया हैं उसमें मैच करेंगे। पत्ता एक पत्ते में मैच करेंगे। चिड़िया जहाँ ज़्यादा चिड़िया हैं वहाँ मैच करेंगे। और कुर्सियाँ जहाँ एक से ज़्यादा हैं वहाँ पे कुर्सियों का मैच करेंगे। और पत्ते पत्ते जहाँ एक से ज़्यादा हैं वहाँ पत्ते में मैच करेंगे। ठीक है बच्चों, आपकी एक्सरसाइज ये कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट एक्सरसाइज पेज को टर्न करेंगे और थर्टी फ़र्स्ट पेज के बाद आपका आता है thirty two page. Thirty two page. नीचे वचन के वाक्य बनाइए, उन्हें बहुवचन में बदलकर लिखिए। नीचे वाक्य बनाना है और फिर उनको बहुवचन में बदल के लिखना है। जो नीचे वाक्य दिए गए हैं उनको बहुवचन में देख के लिखना है। गायक गा रहा है तो एग्जाम्पल में हो गया गायक गा रहे हैं। नेक्स्ट है लड़की पढ़ रही है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लड़कियाँ पढ़ रही हैं। पतंग उड़ रही है तो यहाँ पे हो जाएगा पतंगे उड़ रही हैं। ठीक है, बस चल रही है तो यहाँ हो जाएगा बस चल रही है, रही है। बसें, बस का हो जाएगा बहुवचन में बसें चल रही हैं। फिर बालिका गा रही है तो यहाँ हो जाएगा बालिका, बालिकाएँ गा रही हैं। बालिका का बालिकाएँ हो जाएगा, बालिकाएँ गा रही हैं। ठीक है, बालिका जा रही है, यहाँ पे एक वचन है, एक वचन है, बालिका जा रही है, तो इसी तरीके से हो जाएगा बालिकाएँ जा रही हैं। ठीक है, एक्सरसाइज फिर देख लीजिए। लड़की पढ़ रही है तो यहाँ क्या हो जाएगा, लड़कियाँ पढ़ रही हैं। पतंग उड़ रही है, पतंगे उड़ रही हैं। बस चल रही है, बसें चल रही है। लड़कियाँ, बालिका जा रही है तो बालिकाएँ जा रही हैं। ठीक है, बालिकाएँ जा रही हैं। चित्र के आधार पर सही चित्र के आधार पर सही शब्द चुनकर रिक्त स्थानों, स्थान फिल करिए। यहाँ पे जो चित्र दिए गए हैं, उनमें से आप देखेंगे और देखकर रिक्त स्थान को फिल करेंगे। लड़के के हाथ में एक पतंग है, यहाँ पतंग है, यहाँ पतंग फिल करना है। लड़के के हाथ में एक पतंग है। सेकेंड नंबर, बगीचे में फूल खिले हैं। बगीचे में फूल खिले हैं। थर्ड नंबर, तितली उड़ रही है। थर्ड नंबर, तितली उड़ रही है। फोर, बगीचे में चार, बगीचे में चार वृक्ष हैं। रोहन के ने पतंग के, रोहन ने पतंग के कन्ने, रोहन ने पतंग के कन्ने खुद बांधे। ठीक है, रोहन ने पतंग के कन्ने खुद बांधे। रिपीट करते चलिए। नेक्स्ट एक्सरसाइज को जैसे चित्र के आधार पर सही शब्द चुनकर रिक्त स्थान फिल करिए। जहाँ पे एक एक्सरसाइज दी गई है, उसमें चित्र में बहुत सारे नाम या नाम दिए गए हैं, जिन्हें चुनकर आप अपने रिक्त स्थान फिल करेंगे। लड़के ने हाथ में पतंग है, लड़के के हाथ में पतंग है, जबकि ज़मीन पर तीन पतंगे हैं। तो एक पतंग है और तीन पतंगे हैं। बगीचे में फूल खिले हैं, तितली उड़ रही है, बगीचे में चार कन्ने हैं। मोहन ने पतंग के कन्ने खुद बांधे, मोहन ने पतंग के कन्ने खुद बांधे। और फोर नंबर में आएगा बगीचे में चार वृक्ष हैं, बगीचे में चार वृक्ष हैं। ठीक है, यहाँ पे आपका आएगा फोर नंबर में बगीचे में चार वृक्ष हैं। तितली उड़ रही है, थर्ड नंबर तितली उड़ रही है। फोर नंबर बगीचे में चार वृक्ष हैं। फाइव नंबर रोहन ने पतंग के कन्ने खुद बांधे। फाइव नंबर रोहन ने पतंग के कन्ने खुद बांधे। ठीक है, ये आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई।
यहाँ पे हम इसको बहुवचन बना के लिखेंगे। लड़की पढ़ रही है तो यहाँ आ जाएगा लड़कियाँ पढ़ रही है। पतंग उड़ रही है तो यहाँ हो जाएगा पतंगे उड़ रही है। बस चल रही है तो यहाँ हो जाएगा बसें चल रही है। बालिका पढ़ रही है तो यहाँ पे हो जाएगा बालिकाएँ पढ़ रही हैं। ठीक है बच्चों, एक्सरसाइज में आप नीचे जो फिगर दिया है उससे देख के अपने जो फिल इन द ब्लैंक्स है उसको कंप्लीट करेंगे। उचित वाक्य को फिल करेंगे, देखेंगे और उसको फिल करेंगे, किसी बच्चे का रॉन्ग नहीं होगा। यहाँ पे लड़के के हाथ में एक पतंग है जबकि ज़मीन पर तीन पतंगे हैं। बगीचे में फूल खिले हैं, तितली उड़ रही है, बगीचे में चार वृक्ष हैं। रोहन ने पतंग के कन्ने खुद बांधे। कन्ने क्या है? जो कोने होते हैं। पतंग के कन्ने खुद बांधे, ठीक है, जिससे हम लोग पतंग उड़ाई जाती है तो कोने बाँध दिए जाते हैं तो पतंग आसानी से डोरी से उड़ती रहती है, ठीक है। ओके बच्चों, चलो आप सब बच्चे ये एक्सरसाइज फिल करेंगे और फिल करने के बाद मुझे सेंड करेंगे। एक्सरसाइज आपकी वन टू थ्री फोर और फाइव और आओ कुछ करें चित्र के आधार पर कुछ चुनकर रिक्त स्थान भरिए। तो आपके एक पेज नंबर आपका थर्टी टू और पेज नंबर आपका थर्टी फर्स्ट, दोनों पेजों की एक्सरसाइज आपको कंप्लीट करनी है और मुझे सेंड करनी है। सभी बच्चे दोनों पेज की एक्सरसाइज फिल करेंगे और मुझे सेंड करेंगे, ठीक है। सही लिखेंगे, राइटिंग भी साफ रखेंगे। ओके बच्चों।